नमस्कार दोस्तों, मैं हूं समर, आप देख रहे हैं India news health. India news health में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस खास वीडियो की। जैसे कि आप सभी जानते हैं, युवाओं में तेजी से डायबिटीज की समस्या बहुत ज्यादा बढ़ रही है। आयुर्वेदिक तरीकों से शुगर लेवल को कैसे हम कंट्रोल रख सकते हैं, चलिए इसके बारे में आज आपको पूरी जानकारी देते हैं। दोस्तों, डायबिटीज एक ऐसी बीमारी है, अगर हो जाए तो इसका इलाज उतना ही मुश्किल है जितना कि दूसरी खतरनाक बीमारी जैसे कि कैंसर। चौंका देने वाली बात है कि आज के युवाओं में डायबिटीज का खतरा तेजी से बढ़ रहा है। सवाल आता है क्यों और कैसे? आज के जमाने में फास्ट फूड, मीठा और खास तौर से मीठे स्नैक्स जैसे कि म्यूनीज पॉपुलर है। आज के युवाओं की इस भागदौड़ की जिंदगी में हेल्थ पीछे छूट जाता है। जरूरी है कि आप अपने हेल्थ को सबसे ज्यादा और खास ध्यान कैसे रखें। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर डायबिटीज को ठीक करने के लिए क्या घरेलू उपाय हैं और कैसे एक रूटीन बनाकर डायबिटीज जैसी खतरनाक बीमारी को दूर किया जा सकता है। दोस्तों, आज इस पूरी वीडियो में मैं आपको बताऊंगी आयुर्वेदिक कुछ ऐसी ड्रिंक के बारे में डायबिटीज को कंट्रोल करने में जो ये ड्रिंक आपकी मदद करने वाली है। हर चीज को अपने भोजन में शामिल करना आसान नहीं होगा, इसलिए विशेषज्ञ आपके कार्बोहाइड्रेट चयापचय को बढ़ाकर ब्लड शुगर को नियंत्रित करने के लिए करेला, आंवला और जामुन का उपयोग करने की सलाह देते हैं। इस प्रकार इन सभी सामग्रियों के साथ आयुर्वेदिक रस पीने से डायबिटीज और प्री डायबिटीज को प्रभावी ढंग से कंट्रोल करने में मदद मिल सकती है। अब बात करते हैं अनाज कैसे कंट्रोल करता है हमारा डायबिटीज, जो कि डायबिटीज के मरीजों के लिए सबसे अच्छा भोजन माना जाता है। इतना ही नहीं, इसे डायबिटीज के लिए सुपर फूड भी कहा जाता है। हर हफ्ते गेहूं और ब्राउन राइस की सिर्फ दो सर्विंग खाने से डायबिटीज का खतरा कम होता है। जैसे कि हम डायबिटीज के कंट्रोल पर विचार कर रहे हैं, पुराने चावल को नए कटे हुए अनाज के रूप में पसंद किया जाता है और दालों को प्रमेह के कारणों में से एक माना जाता है। अब बात करते हैं व्यायाम और योग आपके लिए कितना फायदेमंद है, यानी कि आपकी डायबिटीज के लिए कितना फायदेमंद है। डायबिटीज मरीजों के लिए एक्सरसाइज आवश्यक है। अपनी लाइफस्टाइल के आधार पर आपको कोई भी खेल, तेज चलना और अपने शरीर को पूरे दिन नियमित रूप से हिलाना शामिल करना चाहिए। इसके अलावा रोजाना योग करने से शरीर के मेटाबॉलिज्म में सुधार होता है, जिससे डायबिटीज वाले किसी भी व्यक्ति को लाभ होगा। अब बात करते हैं सब्जियां कितना अच्छा रोल निभाती हैं डायबिटीज में। डायबिटीज के मरीज सब्जियों के साथ जा सकते हैं, लेकिन ये विकल्प ब्लड शुगर कंट्रोल और पूरी सेहत को लाभ पहुंचाते हैं। सभी प्रकार की कड़वी सब्जियां जैसे करेला, मेथी, पटोला, तोरई यानी कि लौकी जैसी चीनी, भिंडी, लहसुन, ये सभी चीज डायबिटीज के मरीजों के लिए सही है। इन सभी सब्जियों में पाए जाने वाले पोषक तत्व डायबिटीज और दिल की सेहत के फायदेमंद होते हैं। तो दोस्तों, ये सब सब्जियां डायबिटीज और दिल की सेहत के लिए फायदेमंद होती हैं। दोस्तों, आपको बता देती हूँ कि कौन से पोषक तत्व होते हैं जो डायबिटीज और दिल की सेहत के लिए फायदेमंद होते हैं। इसके अलावा कड़वी सब्जियां कफ और पित्त को कम करती हैं और दोषों को मैनेज करने में मदद करती है। अब बात आती है दालों की, यानी कि कौन सी दाल है जो हमें डायबिटीज में कंट्रोल करती है। डायबिटीज विशेषज्ञ अनुमान लगाते हैं कि मूंग, बंगाल, चना और अरहर जैसी दाल ब्लड शुगर लेवल को नियंत्रित रखने में बहुत ज्यादा मददगार होती है। डायबिटीज मरीज को ऊपर बताए गए सुपर फूड्स को डाइट में शामिल करने की सलाह दी जाती है। इसके अलावा डेली रूटीन में नियमित शारीरिक एक्टिविटी से डायबिटीज को कंट्रोल करने और ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करके कॉम्प्लिकेशन को रोकने में मदद मिलती है। तो दोस्तों, आज आप बखूबी समझ गए होंगे कि कौन सी ऐसी चीजें हैं, कौन से ऐसे तत्व हैं जिनको अगर हम अपनी डेली रूटीन लाइफ में शामिल करेंगे तो कहीं ना कहीं हमारी हेल्थ बहुत अच्छी होने वाली है। तो ऐसे ही प्रोग्राम को देखने के लिए आपको क्या करना है, बने रहना है इंडिया न्यूज पर। Take care and bye bye.